बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। James Stewart's book section 2.5 और टाइटल है कंटिन्यूटी। पिछले टॉपिक से ये कनेक्टेड है। पिछले टॉपिक्स में जो है वो हमने स्टडी किया था कि Functions के जो है वो लिमिट एग्जिस्ट करने का क्या मतलब है और उनको जो है वो फाइंड कैसे किया जाता है। और वहाँ पे हमने ये बात की थी कि किसी फंक्शन की किसी पॉइंट के ऊपर लिमिट कैलकुलेट करने का मतलब ये है कि उस पॉइंट के अराउंड उसका बिहेवियर देखना फंक्शन का, लेकिन एग्जैक्टली उस पॉइंट के ऊपर हम जो है वो उसको इग्नोर करते थे कि वहाँ पे फंक्शन का बिहेवियर क्या है, उसको हम इग्नोर करते थे, बल्कि नेबरहुड में देखते थे। हम उसमें यानी लिमिट को फंक्शन की वैल्यू के साथ जो है वो किसी किस्म का रिलेशन नहीं बनाते थे। अब हमने ये बनाना है, तो डेफिनेशन देखते हैं कंटिन्यूटी की या कंटिन्यूस फंक्शन की, वो क्या है यहाँ डब्बे में। Definition, a function is continuous at a number a if this equation uh, holds, this relation holds. Uh, ये रिलेशन क्या बता रहा है? ये रिलेशन ये बता रहा है कि uh, किसी नंबर ए के ऊपर अगर आपके पास फंक्शन की लिमिट एग्जिस्ट करती है, यानी लेफ़्ट राइट लिमिट भी एग्जिस्ट करती है, राइट लिमिट भी एग्जिस्ट करती है और दोनों इक्वल भी हैं, तो फिर हम ये बात करते हैं कि वहाँ पे जो है वो लिमिट जो है वो एग्जिस्ट करती है। और यहीं तक हम बात करके ख़त्म कर देते थे लिमिट के एग्जिस्टेंस के हवाले से अपने पिछली स्टडी में। अब हमने ये कहा है कि अगर ये उसी पॉइंट के ऊपर अगर लिमिट एग्जिस्ट करती है तो फंक्शन की वैल्यू भी वहाँ पे एग्जिस्ट करती हो, यानी एफ ऑफ एक्स फंक्शन है तो एफ ऑफ ए यानी ए के ऊपर, एक्स is to ए के ऊपर फंक्शन की वैल्यू वो भी एग्जिस्ट करती हो और फिर वो लिमिट के इक्वल भी हो, तो फिर हम ये कहेंगे कि उस पॉइंट के ऊपर फंक्शन कंटिन्यूस है। और किसी इंटर इंटरवल में फंक्शन कंटिन्यूस होने की क्या बात है, आ, कैसे बात करेंगे, आ, उस इंटरवल में सारे पॉइंट्स के ऊपर फंक्शन जो है वो कंटिन्यूस हो, तो फिर हम कहेंगे कि उस इंटरवल पे फंक्शन कंटिन्यूस है। तो अभी हमने एक पॉइंट की बात की है। यहाँ पे जो है वो एग्जांपल के ज़रिए वो बता रहा है कि आप लेफ़्ट साइड से आ रहे हैं ए की जानिब या राइट साइड से आ रहे हैं ए की जानिब, फंक्शन जो है वो सेम पॉइंट को जो है वो अप्रोच कर रहा है, जो कि हाइट क्या बनती है एफ ऑफ ए। ये हाइट क्या बनती है जहाँ पे फंक्शन की वैल्यू पड़ी हुई है या जिस तरफ को फंक्शन अप्रोच कर रहा है अब वो हाइट क्या बन रही है, एफ ऑफ ए। तो यहाँ पे आप चाहे लेफ्ट साइड से जाते हैं या राइट साइड से जाते हैं, फंक्शन आपका सेम पॉइंट को अप्रोच करता है, तो इसका मतलब ही है कि लिमिट एग्जिस्ट करती है। और फिर फंक्शन की वैल्यू भी जो है वो उस कर्व के ऊपर लाई कर रही है एट पॉइंट ए, तो फिर हम ये कहेंगे कि फंक्शन यहाँ पे जो है वो कंटिन्यूस है। आगे एग्जांपल वन है और इसमें जो है वो हम देखते हैं कि डिसकंटिन्यूटी जो है वो अगर कहीं पाई जाती है तो उसकी नेचर क्या हो सकती है और वो कैसे है। एग्जांपल नंबर वन में कहता है figure two shows the graph of some function f at which number is function discontinuous and why, कहाँ कहाँ पे है और क्यों है। तो ये हमारे पास आ गई फिगर। तो जहाँ जहाँ पे तो फंक्शन जो है वो आपको सेम पैटर्न पे नज़र आ रहा है, यानी वहाँ पे कोई जंप या होल नज़र नहीं आ रहा, तो वहाँ पे जो है वो लिमिट भी एग्जिस्ट कर है, लिमिट भी एग्जिस्ट करती है और फंक्शन की वैल्यू भी वही है। फ़िलहाल मैं जहाँ जहाँ पे डिसकंटिन्यूटी उनको डिस्कस कर लेता हूँ। X is equal to one के ऊपर आप लेफ़्ट साइड से वन को आ रहे हैं और फंक्शन जा रहा है इस जानिब, इस हाइट की जानिब, यहाँ पे जो होल पड़ा हुआ है, ये होल यहाँ पे आपको नज़र आ रहा है, इस हाइट की जानिब जा रहा है। और आप आ रहे हैं राइट साइड से वन की तरफ, तो आपका जो फंक्शन है वो इधर से होता हुआ फिर यहाँ पे गिरा और फिर सेम नंबर की तरफ जो है वो जाता हुआ नज़र आ रहा है। तो लेफ़्ट लिमिट एग्जिस्ट करती है, राइट लिमिट एग्जिस्ट करती है और इक्वल भी है, तो लिहाजा फंक्शन की limit at x is equal to one exist करती है, लेकिन यहाँ पे फंक्शन की वैल्यू है ही नहीं सिरे से, यानी एफ ऑफ वन जो है वो क्या है, that is not defined. तो फिर डेफिनेशन जो है वो हमें फिर क्या बताती है, ये जो डब्बे में अभी हम पढ़ के गए थे वो ये कहती है कि अगर लिमिट एग्जिस्ट करती है आ, तो फिर फंक्शन की वैल्यू भी एग्जिस्ट करनी चाहिए, और फिर इक्वालिटी की बात जो है वो अगला मरहला है, लेकिन यहाँ पे क्या है, लिमिट फंक्शन की वैल्यू ही एग्जिस्ट नहीं कर रही, तो लिहाजा फंक्शन जो है वो कंटिन्यूटी के डेफिनेशन पे पूरा नहीं उतरता, तो वन के ऊपर फंक्शन not continuous. इसी तरह से थ्री पे आ जाएं, लेफ्ट साइड से आ रहे हैं थ्री की जानिब, राइट साइड से आ रहे हैं थ्री की जानिब, फंक्शन जो है वो लेफ़्ट साइड से आते हैं तो आ, किसी आ, और पॉइंट की तरफ जा रहा है, और राइट साइड से आप आते हैं थ्री की जानिब तो फंक्शन किसी और पॉइंट की तरफ जा रहा है। तो left limit right limit exist तो करती हैं लेकिन इक्वल नहीं है।
जब इक्वल नहीं है तो फिर लिमिट ही एग्जिस्ट नहीं करती। तो अगला जो मरहला है फंक्शन की वैल्यू चेक करने का, अगरचे वो एग्जिस्ट तो करती है, यहाँ पे आपको फंक्शन की वैल्यू फील्ड ये नज़र आ रहा है, यहाँ पे डेफिनेशन चेंज है अगले उस पार्ट की, तो यहाँ पे नहीं है। फंक्शन की वैल्यू बहरहाल एग्जिस्ट करती है, लेकिन लेफ़्ट लिमिट राइट लिमिट भी एग्जिस्ट करती है, लेकिन वो इक्वल नहीं है। जब इक्वल नहीं है लेफ़्ट लिमिट राइट लिमिट तो फिर लिमिट भी एग्जिस्ट नहीं करती, तो लिमिट ही एग्जिस्ट नहीं करती, ये तो एग्जिस्ट करती है फंक्शन की वैल्यू। तो ये दूसरा मरहला हो गया कि लिमिट ही एग्जिस्ट नहीं करती। और तीसरा जो सूरत हाल जिसका सामना करना पड़ सकता है वो है x approaches to five, left side से जा रहे हैं फंक्शन एक पॉइंट की जानिब जा रहा है, राइट साइड से आ रहे हैं फंक्शन उसी पॉइंट की जानिब जाता हुआ नज़र आ रहा है, तो left limit right limit exist करती हैं और दोनों इक्वल भी हैं, तो लिमिट तो एग्जिस्ट कर गई। अब लेकिन फाइव के ऊपर फंक्शन की वैल्यू भी एग्जिस्ट करती है, ये सेपरेट इसकी डेफिनेशन है, इस कर्व ये जो बना हुआ आपको नज़र आ रहा है, इस कर्व के अलोंग जो है वो इसकी डेफिनेशन नहीं है, बल्कि इसकी डेफिनेशन जो है वो सेपरेट है, पीस वाइज है। तो फिर क्या सिचुएशन बनी इस डेफिनेशन के हवाले से? इस डेफिनेशन के हवाले से ये सिचुएशन बनी कि लिमिट भी एग्जिस्ट करती है क्योंकि left limit right limit equal है, फंक्शन की वैल्यू भी एग्जिस्ट करती है, ओके, लेकिन इक्वालिटी जो है ना ये गड़बड़ हो गई है, इक्वालिटी नहीं है, तो नहीं है तो फिर यहाँ पे भी फंक्शन कंटिन्यूस नहीं है। तो डिसकंटिन्यूटी के ये तीन जो है ना ये पॉसिबिलिटीज़ हो सकती हैं जो हमने अब इसमें देख ली हैं। तो वाई वाला भी आंसर आपको मिल गया कि डिसकंटिन्यूस कहाँ कहाँ है, ये हमने देख लिया, वन के ऊपर, थ्री के ऊपर और फाइव के ऊपर डिसकंटिन्यूस है। और वाई का आंसर भी आपको मिल गया कि वन के ऊपर इसलिए डिसकंटिन्यूस है कि फंक्शन की वैल्यू एग्जिस्ट ही नहीं करती यहाँ पे, और थ्री के ऊपर इसलिए डिसकंटिन्यूस हुआ कि लिमिट एग्जिस्ट नहीं करती, और फाइव के ऊपर इसलिए डिसकंटिन्यूस हुआ कि लिमिट भी एग्जिस्ट करती है, फंक्शन की वैल्यू भी एग्जिस्ट करती है, लेकिन वो इक्वल नहीं है। इक्वल नहीं है तो फिर ठीक है, आप कंटिन्यूटी कंटिन्यूस नहीं है। अब एग्जांपल नंबर टू में आ जाएं। एग्जांपल नंबर टू में जो है वो इसके फोर पार्ट्स हैं। पार्ट ए और सी जो है वो ऑलमोस्ट एक जैसा है, आ, सिर्फ क्या है कि टू के ऊपर ये फंक्शन not defined है, तो निचले वाले एग्जांपल में उसने टू के लिए जो है वो डेफिनेशन चेंज कर दी है, फंक्शन वही है, सिर्फ डेफिनेशन चेंज कर दिया कि वो वन है, पीस वाइज उसने जो है वो करके डेफिनेशन बना दी है। बाकी बी फंक्शन है, डी फंक्शन, डी पार्ट है, और इनको हम डिस्कस करते हैं बजरिया ग्राफ। ग्राफ इसके जो है वो नीचे बने हुए हैं, तो उनको जो है वो हम देखते हैं।
ये पहले फंक्शन का ग्राफ लेफ्ट मोस्ट पे आप जा रहे हैं टू की जानिब, क्योंकि टू के ऊपर उसने कहा है कि चेक करें, डिसकंटिन्यूटी हमें नज़र भी आ रही है ग्राफ की मदद से। टू की जानिब जा रहे हैं, फंक्शन जा रहा है किसी एक नंबर की तरफ, हम आ रहे हैं टू राइट साइड से, फंक्शन जा रहा है उसी नंबर की तरफ, लेकिन यहाँ पे फंक्शन की डेफिनेशन ही नहीं है। जब फंक्शन की डेफिनेशन ही नहीं है तो फिर वही बात जैसे पिछली एग्जांपल हमने की है। दूसरे एग्जांपल में आ जाए, लेफ्ट साइड से आप जा रहे हैं ज़ीरो की तरफ, फंक्शन जा रहा है इनफाइनाइट की तरफ, राइट साइड से आ रहे हैं ज़ीरो की तरफ, फंक्शन जा रहा है इनफाइनाइट की तरफ। तो इनफाइनाइट लिमिट एक्चुअली ये हम कह सकते हैं कि भाई लिमिट एग्जिस्ट इसकी नहीं करती, या फिर आप ये कह लें कि इनफाइनाइट लिमिट इसकी एग्जिस्ट करती है। <clears throat> तो आ, आ, लेकिन फंक्शन की वैल्यू भी है, वन के ऊपर फंक्शन की वैल्यू क्या है, सॉरी ज़ीरो के ऊपर फंक्शन की वैल्यू क्या है, वन है, यहाँ पे उसने डिफाइन किया हुआ है। तो यहाँ से ये हमें नज़र आ गया कि फंक्शन की जो लिमिट है वो इनफाइनाइट है और फंक्शन की वैल्यू जो है वो वन है। तो ज़ाहिर है हम हम बग़ैर किसी उसके शक व शुबे के कह सकते हैं कि लिमिट और जो है वो आ, आपके पास आ, उसकी फंक्शन की वैल्यू जो है वो इक्वल नहीं है। तो फिर जब इक्वल नहीं है तो ये बात आ गई कि इसकी लिमिट एग्जिस्ट नहीं करती। उसके बाद आ जाएं सी पार्ट में, तो सी में अगेन ये वही वन का रिपीट है एक तरह से। लिमिट तो एग्जिस्ट करती है, फंक्शन की वैल्यू पहले नहीं थी, अब फंक्शन की वैल्यू भी आ गई, तो फंक्शन की वैल्यू भी एग्जिस्ट करती है लेकिन अब वो लिमिट के इक्वल नहीं है। तो फिर लिहाजा यहाँ पे भी वही वाली बात आ जाएगी कि आपके पास जो है वो फंक्शन जो है वो टू के ऊपर डिसकंटिन्यूस है, बाकी जगहों पे ठीक है, बाकी जगहों का मसला नहीं है। वन के ऊपर फंक्शन की वैल्यू भी है, लिमिट भी है, इक्वल भी है, तो ये कंटिन्यूस है। इसी तरह से अब आ जाएं इंटीजर फंक्शन में। इंटीजर फंक्शन में जहाँ जहाँ पे जंप हैं, और आपको ना ये वाज़ेह तौर पे नज़र आ रहा है कहाँ कहाँ पे जंप हैं, इंटीजर्स के ऊपर जंप हैं, यानी जब इंटीजर जो है वो नया आता है तो वहाँ पे क्या आ जाता है, जंप आ जाता है। तो फिर जो है वो वहाँ वहाँ पे डिसकंटिन्यूटी पाई जाती है। क्यों पाई जाती है? क्योंकि लेफ़्ट लिमिट इंटीजर्स के ऊपर, अभी आप अपनी किताब इसको खोल के देखिएगा, वहाँ से अब ये आपके सामने होगी कि जहाँ जहाँ इंटीजर्स हैं वहाँ वहाँ पे जो है फंक्शन जो है वो जंप कर जाता है, उसकी डेफिनेशन चेंज हो जाती है। तो लेफ़्ट लिमिट और राइट लिमिट जो है वो इक्वल नहीं रहती, और जब वो इक्वल नहीं रहती तो फिर आ, वहाँ पे भी डिसकंटिन्यूटी की बात आ जाती है। इसी तरह से आगे है left continuous and right continuous. तो ये एंड पॉइंट्स के ऊपर, जैसे हमने लेफ़्ट लिमिट और राइट लिमिट की हमने बात की थी, एंड पॉइंट्स के ऊपर, यानी जहाँ पे ग्राफ एंड हो रहा है, मिसाल के तौर पे आप इस वाले ग्राफ की बात कर रहे हैं, तो लेफ़्ट साइड से यहाँ पे एंड हो रहा है और इसकी सिर्फ राइट लिमिट एग्जिस्ट करने की हम बात कर सकते हैं, लेफ़्ट साइड से तो फंक्शन ही नहीं है। इसी तरह से जिस पॉइंट के ऊपर ये राइट साइड से एंड हो रहा है वहाँ पे हम लेफ़्ट लिमिट की बात कर सकते हैं। तो इसी तरह से कंटिन्यूटी की भी बात फिर उसी तरह से आ जाती है कि जहाँ पे फंक्शन एंड हो रहा है वहाँ पे जो है वो फिर राइट कंटिन्यूस या लेफ़्ट कंटिन्यूस कैसे होगा कि जो लिमिट है, अब एक ही लिमिट यानी लेफ़्ट साइड वाली है तो लेफ़्ट साइड वाली, दूसरी साइड वाली है राइट वाली तो राइट वाली, तो फंक्शन के इक्वल आ जाए तो फिर क्या होगा कि वो राइट कंटिन्यूस या लेफ़्ट कंटिन्यूस हो जाएगा। अब मैं इसको मैं दोबारा ये बता दूँ, फॉर एग्जांपल आपके पास एक इस साइड पे लेफ़्ट साइड पे एंड पॉइंट ए है और राइट साइड पे एंड पॉइंट बी है, तो हम क्या कहेंगे कि limit x approaches to a from positive side should be equal to f of a. और इसी तरह से बी के लिए भी फिर यही होगा कि लिमिट और आ, क्या x approaches to b from negative side should be equal to f of b। तो फिर ये हमारी जो है वो वाली चीज़ आ जाएगी लेफ़्ट लिमिट और राइट लिमिट, और फिर फंक्शन के इक्वल भी आ, अगर आ जाए तो वहाँ पे लेफ़्ट कंटिन्यूस या राइट कंटिन्यूस की बात जो है वो आ जाएगी। आ, ये आगे आ, उसने डेफिनेशन ये हमने पहले डिस्कस कर ली है, ये बात डिस्कस कर लिया। Function is continuous on an interval, पहले पॉइंट की बात हो रही थी, अब इंटरवल की। तो मैंने ये बात बता दी आपको कि अगर इंटरवल की बात है तो फिर ज़ाहिर है इंटरवल में जितने भी नंबर हैं उन सब के ऊपर वो क्या होनी चाहिए, फिर वो कंटिन्यूस होनी चाहिए। तो फिर हम ये कहेंगे कि फंक्शन जो है वो उस इंटरवल के ऊपर कंटिन्यूस है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह।